सो Hello Guys, मेरा नाम है Sajid Saifie and you are watching Technical Saifie. And guys, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कि हम किस तरह से share panel के अंदर किसी भी application को हाइड कर सकते हैं, किसी भी application का हम नाम किस तरह से चेंज कर सकते हैं share panel के अंदर। एंड आज के इस video में मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि आप किस तरह से अपने किसी भी android mobile के share panel को चेंज कर सकते हैं, यानी कि आप उसके अंदर उसका थीम भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप लाइट मोड यूज़ करना चाहते हैं तो आप लाइट मोड यूज़ कर सकते हैं, अगर आप डार्क मोड यूज़ करना चाहते हैं तो आप डार्क मोड भी चेंज कर सकते हैं। वेल, इससे रिलेटेड मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट काफ़ी दिनों से आ रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना एक सेपरेट वीडियो बना दिया जाए share panel के कस्टमाइजेशन के ऊपर। तो चलिए अब हम फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं।
सो फाइनली गाइज, हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। वेल, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ आपको स्क्रीन पे एक application देखने को मिलेगी जिसका नाम है Sharedr। सिंपली आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करना है और आपको अपने मोबाइल में इस application को डाउनलोड कर लेना है। चलिए फिलहाल हम इस application को ओपन करते हैं। एंड जैसे ही आप इस application को ओपन करते हैं तो इस application को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। सिंपली आप इनको रीड कर सकते हैं। वैसे इसको रीड करने की आपको कुछ भी ज़रूरत नहीं है, बस आप इस वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखिए और इस वीडियो को देखने के बाद आप इस application को काफ़ी ईजिली यूज़ कर पाएंगे अपने किसी भी android mobile के अंदर। तो गाइस, इस application को यूज़ करने के लिए आपको सिंपली जो आपको पहला वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है इनवॉक शेयर डायलॉग के नाम से, आपको इस पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने एक और डायलॉग बॉक्स आ जाएगा जो कि आपका पुराना यानी कि जो आपका डिफ़ॉल्ट android सिस्टम है, एक तो आपको वो शो होगा और उसके बाद यहाँ आपको सेकंड ऑप्शन Sharedr नाम की जो application है इसका शो होगा। बस आपको सिंपली करना क्या है, Sharedr application को सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद जो ऑलवेज है इस पर इसको सेट कर देना है। एंड जैसा कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर आपकी जो जितनी भी शेयरिंग application है वो सारी की सारी आपको यहाँ शो हो जाएंगी और आप इनको इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब फिलहाल हम बात करते हैं कि हम किस तरह से यहाँ पर किसी भी application को हाइड कर सकते हैं share panel के अंदर। फॉर एग्जांपल के लिए सपोज कीजिए मैं यहाँ पर व्हाट्सएप को हाइड करना चाहता हूँ, तो यहाँ आपको सिंपली करना क्या है, व्हाट्सएप के आइकन को टच एंड होल्ड करना है। तो जैसे ही दोस्तों आप किसी भी application को प्रेस एंड होल्ड करके रखते हैं तो यहाँ आपको चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे किसी भी application के लिए। जैसे कि अगर पहले ऑप्शन की बात की जाए तो यहाँ आप उस application को पिन कर सकते हैं, यानी कि जो आपकी application है वो सबसे टॉप पे आपको शो होती रहेगी। वेल, उसके बाद यहाँ आपको हाइड application का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप सिंपली हाइड application के ऑप्शन को यूज़ करके आप यहाँ share panel से किसी भी application को हाइड कर सकते हैं। एंड गाइस, अगर आप किसी भी application का अगर नाम चेंज करना चाहते हैं तो आप share panel में उस application का नाम भी रीनेम के जरिए चेंज कर सकते हैं। एंड गाइस, अगर लास्ट ऑप्शन की बात की जाए तो लास्ट ऑप्शन के जरिए आप उस application की ऐप इन्फो में जाके सारी की सारी डिटेल देख सकते हैं application की। चलिए फिलहाल हम यहाँ पर application को हाइड कर देते हैं।
तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे हैं, जैसे ही मैंने यहाँ हाइड एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर जो व्हाट्सएप Share Panel के अंदर आपको शो हो रहा था वो आपको यहाँ अब शो नहीं हो रहा है। तो, तो आप काफ़ी इजीली किसी भी एप्लीकेशन को Share Panel से हाइड कर सकते हैं। एंड सो अगर आप हाइड एप्लीकेशन को फिर से अनहाइड करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सिंपली जो थ्री डॉट आपको देखने को मिल रहे हैं आपको इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको और भी ऑप्शन इसके अंदर मिल जाते हैं। जैसे कि अगर आप इसका थीम चेंज करना चाहते हैं तो आप थीम भी चेंज कर सकते हैं। वेल अभी हम बात करते हैं कि एप्लीकेशन को अनहाइड कैसे करना है। तो यहाँ आपको थर्ड ऑप्शन पर एक अनहाइड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। बस आपको सिंपली अनहाइड ऑल को सेलेक्ट करना है और उसके बाद जो आपने जितनी भी एप्लीकेशन को हाइड किया था वो सारी की सारी यहाँ शो हो जाएंगी। चलिए यहाँ पर हम एप्लीकेशन के नाम को भी चेंज करके एक बार देख लेते हैं। तो गाइज इसके लिए आपको सिंपली रीनेम को सेलेक्ट करना है। एंड जैसे ही आप रीनेम को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप किसी भी एप्लीकेशन के नाम को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने फ़िलहाल व्हाट्सएप के नाम को व्हाट में चेंज कर दिया और आपको सिंपली करना क्या है, सेव पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही आप सेव पे क्लिक करते हैं तो सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ व्हाट्सएप का नाम व्हाट ओनली हो चुका है। तो आप इस तरह से इस एप्लीकेशन के ज़रिए काफ़ी अच्छे से अपने फ़ोन के Share Panel को यूज़ कर सकते हैं और जो आपको आपके फ़ोन के अंदर डिफ़ॉल्ट Share Panel मिलता है ये उससे कहीं ज़्यादा बेहतर है। चलिए मैं आपको यहाँ पर बाकी अदर एप्लीकेशन के अंदर भी इस एप्लीकेशन को यूज़ करके दिखा देता हूँ। तो चलिए दोस्तों अभी हम चलते हैं यहाँ पर अपनी गैलरी के अंदर और हम गैलरी के अंदर देखते हैं कि हम किस तरह से Share Panel को यूज़ कर सकते हैं, जो कि हमारा नया Share Panel है। तो सिंपली आपको किसी भी फोटो को सेलेक्ट करना है और जैसे आप नॉर्मली शेयर करते हैं आपको शेयर पे क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप शेयर पे क्लिक करते हैं तो शेयर पे क्लिक करने के बाद आपके सामने जो Share Panel अभी ओपन होगा वो Sharedr एप्लीकेशन का जो है वो वाला Share Panel शो आपको होगा और आप यहाँ से काफ़ी इजीली कहीं भी अपनी किसी भी फ़ोटो को शेयर कर सकते हैं। ठीक इसी तरह से आप कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ आपको एक बात क्लियरली बताना चाहता हूँ कि ये जो हमने एप्लीकेशन इंस्टॉल की है अपने फ़ोन के अंदर, इसके अंदर अभी आपको एक छोटा सा बग देखने को मिलेगा। मे भी हो सकता है कि अपडेट के बाद ये बग सही हो जाए। और दोस्तों बग ये है कि ये एप्लीकेशन कभी-कभी कहीं-कहीं वर्क नहीं करती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए अगर हम यूट्यूब पर अगर किसी भी वीडियो को अगर शेयर करना चाहते हैं तो जो हमारा Share Panel है वो जो डिफ़ॉल्ट Share Panel होता है वही आपको शो होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर फिलहाल जो मेरा डिफ़ॉल्ट Share Panel है वो ही मुझे शो हो रहा है। तो यहाँ इसके अंदर एक छोटा मोटा बग है, मे भी हो सकता है कि अपडेट के बाद ये सही हो जाए। खैर आप मुझे कमेंट करके बताना कि क्या आपके फ़ोन के अंदर ये एप्लीकेशन प्रॉपरली वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। खैर यहाँ यूट्यूब पर ही मुझे प्रॉब्लम देखने को मिली, बाकी सब जगह ये एप्लीकेशन मेरे फ़ोन के अंदर काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है और फिलहाल मैंने इसको सैमसंग के फ़ोन के अंदर यूज़ करके देखा है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या आपके फ़ोन के अंदर ये एप्लीकेशन वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। तो
तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।